आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ Advance Proxy एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइज़ अगर आप भी जानना चाहते हो Advance Proxy एप्लीकेशन क्या है और उस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले गाइज़ अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए और साथ में इस बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो गाइज़ आपको करना क्या होगा, प्ले स्टोर के अंदर जाना है और प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको Advance Proxy एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद इसे अपने फ़ोन में ओपन कर लेना है। तो जैसे ही आप अपने फ़ोन में Advance Proxy एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, थोड़ा सा ये एप्लीकेशन लोडिंग लेगा। अब गाइस जैसे ही लोडिंग कंप्लीट होगा उसके बाद इस तरह से एप्लीकेशन आपके सामने ओपन हो जाएगी। तो Advance Proxy एक वीपीएन सर्वर एप्लीकेशन है, तो इसके अंदर आपको कैसे वीपीएन को कनेक्ट करना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है ना। तो सबसे पहले तो यहाँ पर आप देखेंगे स्मार्ट लोकेशन का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पर ऊपर की साइड में हम इस एरो पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर जितने भी सर्वर आपके सामने आ रहे होंगे सारे यहाँ पर सर्वर आपको जो देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो भी सर्वर आपको कनेक्ट करना है यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लीजिए। फॉर एग्जाम्पल हम फर्स्ट वाले सर्वर के ऊपर क्लिक करते हैं और उसके बाद यहाँ पर ये सर्वर जो है सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, ऊपर की साइड में यहाँ पर ये स्विच है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद अलाउ पे क्लिक करेंगे। अलाउ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये कनेक्टिंग स्टार्ट हो जाएगी। अब गाइस कुछ ही सेकंड के अंदर जो भी सर्वर हम सेलेक्ट करेंगे सक्सेसफुली जो है कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आप देख सकते हो सक्सेसफुली कनेक्टेड लिखा हुआ देखने को मिल रहा है। यहाँ पर हम इस यहाँ से बैक करेंगे। बैक करने के बाद यहाँ पर गाइस ऊपर की साइड में भी हम देखेंगे तो यहाँ पर हमारा जो वीपीएन है वो कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर गाइस हमारा वीपीएन सर्वर जो है सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुका है। अब यहाँ पर इसकी पूरी सेटिंग वगैरह देखनी है तो यहाँ से आप देख सकते हो रेटर्स का ऑप्शन मिलेगा, शेयर का ऑप्शन मिलेगा, प्राइवेसी पॉलिसी, सब कुछ यहाँ पर आपको जो है देखने को मिल जाएगा। अब गाइस यहाँ पर अगर आप जो वीपीएन को डिस्कनेक्ट करना चाहते हो तो कैसे करेंगे, तो यहाँ पर आपको इस स्विच के ऊपर क्लिक करना होगा और यहाँ पर डिस्कनेक्टिंग स्टार्ट हो जाएगी और एक दो सेकंड के अंदर ही जो वीपीएन जो आपके फ़ोन से डिस्कनेक्ट हो जाएगा। तो इस तरह से गाइस आप अपने फ़ोन में Advance Proxy एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं।